दोस्तों, इस समय भारत के पास एक खजाना है जिसके ऊपर अमेरिका के साथ साथ पूरी दुनिया की नजर टिकी हुई है और भारत ने इस खजाने को लुटवाने के लिए इनकार कर दिया है और इस खजाने को कोई लूट ना पाए इसके लिए इसके ऊपर पाबंदियां लगा दी गई हैं। लेकिन दोस्तों, इस पाबंदी में कुछ हद तक ढील भी भारत ने दी है, जिसके लाभार्थी होने जा रहे हैं सऊदी अरेबिया और UAE जैसे देश। मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि सऊदी अरेबिया और UAE भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण देश हो जाते हैं। इनके साथ हमारा कोई ट्रेडिशनल रिलेशनशिप नहीं है। इवन किसी जमाने में सऊदी अरेबिया और UAE भारत के खिलाफ कई सारी साजिशें भी कर चुके हैं। इन सभी चीजों को हम जानते हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान जैसे दुश्मन देश को पूरी दुनिया में अलग थलग करवाना है, ये परिस्थिति लाकर खड़ी कर देनी है कि पाकिस्तान को कोई मदद ना कर पाए, उसके लिए सऊदी अरेबिया और UAE का साथ भारत को चाहिए, क्योंकि ये लोग रूल करते हैं OIC पर, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज। और ऐसी परिस्थिति में वहां पर हमें पैठ बनाने के लिए इन दो देशों की जरूरत पड़ेगी। अब क्या माजरा है, किस तरह से भारत ने इनकी मदद की है, ये कौन सा खजाना है, ये सारी बातें मैं आपको एकदम डिटेल में बताने वाला हूँ। इसके बाद आपको इस सब्जेक्ट के ऊपर कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। आप बस वीडियो को एकदम एंड तक देखते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, ये कहानी शुरू होती है 1965 से, जब लाल बहादुर शास्त्री जी भारत के दूसरे प्राइम मिनिस्टर बने थे। हुआ यह था कि 1964-65 के दौर में हम लोगों ने सूखे की मार झेली थी। इसी के साथ साथ हमने 1965 में पाकिस्तान के साथ एक युद्ध लड़ा। उस समय आप जानते हैं कि पाकिस्तान को समर्थन देता था अमेरिका। इसका खामियाजा भारत को यह उठाना पड़ा कि उस समय हम लोग कृषि प्रधान देश होने के बावजूद अमेरिका और पश्चिमी देशों के ऊपर निर्भर करते थे हमारी गेहूं की जरूरत को पूरा करने के लिए। लेकिन अमेरिका ने भारत को गेहूं देने से इनकार कर दिया, यहाँ तक कह दिया कि भारत एक भिखारियों का देश है। और अगर गेहूं दिए भी तो वो कुछ ऐसी क्वालिटी के होते थे कि वो खाने योग्य बिल्कुल भी नहीं थे। प्रत्यक्षदर्शियों का तो यहाँ तक कहना है कि वो गेहूं जानवर तक भी खा नहीं सकते थे। इस तरह के गेहूं हमें ऊंचे दामों पर बेचे जाने लगे। उसके बाद हालांकि शास्त्री जी ने बहुत बढ़िया पहल की, कृषि बजट बढ़ाया। सबसे पहला काम उनके प्राइम मिनिस्टर पद पर बैठने के बाद यही हुआ कि उन्होंने कृषि के लिए बजट बढ़ा दिया। उसी के साथ साथ वो जो एक टाइम का उपवास वाली बात आपको पता होगी, उसके बाद भारत में क्रांति आई, जिसके बाद हमें गेहूं की किल्लत कभी नहीं गई। लेकिन दोस्तों, आज की स्थिति देखिए कि भारत के पास इतनी पर्याप्त मात्रा में गेहूं उपलब्ध है कि वो अपनी जरूरतों को पूरा करने के साथ साथ इंटरनेशनली एक्सपोर्ट भी कर सकता है। लेकिन दोस्तों, भारत ने यहाँ पर किसी भी क्राइसिस से बचने के लिए और भारत के अंदर महंगाई दर को नियंत्रित करने के लिए गेहूं के एक्सपोर्ट के ऊपर बैन लगा दिया है, जिसके बाद पूरी दुनिया बौखला सी गई है। ये आप देखिए यूएन के द्वारा क्या कहा गया, अगर भारत गेहूं के एक्सपोर्ट से बैन नहीं हटाता है तो दुनिया में डबल डिजिट में देश ऐसे होंगे जो कि भूखे मर जाएंगे, बराबर। और इन देशों में कोई गरीब अफ्रीकन देशों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, बड़े बड़े अमीर देश और यूरोपियन देश तक शामिल है। और सबसे बड़ी बात कि आज अमेरिका भारत के सामने रिक्वेस्ट कर रहा है कि आपने जो गेहूं एक्सपोर्ट के ऊपर बैन लगाया है उसे हटाइए, वरना दुनिया में भुखमरी जैसी स्थिति आ जाएगी।
लेकिन दोस्तों यहाँ पर भारत ने बैन क्यों लगाया है ये समझना जरूरी है। 2004-5 की बात है जब भारत के पास बहुत सारा गेहूं था और इसके चलते हमने जबरदस्त एक्सपोर्ट किया। लेकिन दोस्तों उसके बाद सडनली ऐसी परिस्थितियां घटित हो गई कि एक्सपोर्ट की वजह से भारत में ही गेहूं की आपूर्ति हो जाए इसके लिए भी हमारे पास स्टॉक नहीं बचा और इसके बाद हमें बाहरी देशों से गेहूं को इंपोर्ट करना पड़ा। तो जो हमने एक्सपोर्ट किया था उसकी रेट और जो हमने इंपोर्ट किया उसकी रेट में जमीन आसमान का फर्क था। यानी हमने सस्ते बेचे और महंगे दरों पर हमें खरीदने पड़े। को लेकर हमने 3 मिलियन टन चीनी बाहर के देशों में एक्सपोर्ट की। 2007-8 की बात बता रहा हूँ। उसके लिए हमें कितना पैसा मिला था? 18.5 रुपये प्रति किलो के हिसाब से। इस रेट पर हमने चीनी एक्सपोर्ट की। लेकिन दोस्तों इसके बाद हुआ ये कि भारत में चीनी के क्राइसिस बढ़ गए और भारत को बाहर से इंपोर्ट करना पड़ा। तो जब हमने चीनी का इंपोर्ट शुरू किया तो हमें कीमत पे करनी पड़ी लगभग दुगनी, 30 रुपए प्रति किलो के लगभग। तो इस वजह से हमें एक अच्छा खासा नुकसान हुआ था। यानी जितना हम लोगों ने कमाया नहीं उससे कई ज़्यादा हमने गवा दिया। इन्हीं सब पुरानी गलतियों को देखते हुए भारत सरकार ने गेहूं के एक्सपोर्ट के ऊपर पूरी तरह से बैन लगा दिया, जिस वजह से दुनिया के अंदर कई सारे क्राइसिस खड़े हो सकते हैं। इस तरह की चीज़ें एक्सपर्ट बता रहे हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अच्छी बात यह रही कि भारत ने कुछ मित्र देशों के लिए इसमें ढिलाई रखी है। यानी कुछ मित्र देश जो हमारे ऊपर आश्रित हैं, हमसे अच्छे रिलेशनशिप है, उन्हें अगर किसी तरह की वीट की ज़रूरत पड़ती है तो हम उन्हें उनकी आवश्यकता के अनुसार वीट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जिसमें भारत ने सऊदी अरेबिया और UAE का भी नाम रखा है। आप जानते हैं कि सऊदी अरेबिया UAE में ऑयल के अलावा कुछ भी नहीं है, पीने का पानी तक भी नहीं है। ऐसी परिस्थिति में उन्हें अपनी खाने की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बाहरी देशों के ऊपर निर्भर होना पड़ता है। वो अपने खुद के बूते इन सब चीज़ों को उत्पादन नहीं कर सकते हैं। तो भारत ने यहाँ पर UAE और सऊदी अरेबिया को इसमें छूट देते हुए इनकी ज़रूरत के हिसाब से वीट एक्सपोर्ट करने के लिए प्रावधान रखे हैं। और यही चीज़ें बताती है कि भारत और UAE Saudi के बीच में कितनी गहरी रिलेशनशिप इस समय स्थापित हो चुके हैं। ये दोस्ती यकीनन पाकिस्तान के खिलाफ भारत को बहुत मददगार साबित होंगे। इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं पाकिस्तान का भी हाल थोड़ा सा, इमरान खान जो कुछ चाटना था वो चाट पुट के चले गए, छोड़ गए शरीफ के लिए केवल तंगहाली। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के पास विदेशी मुद्रा भंडार केवल इतना बचा हुआ है कि केवल 2 महीनों तक, सिर्फ 2 महीनों तक, यानी जुलाई के एंड तक समझ लीजिए आप, 30 जुलाई तक वो अपनी ज़रूरतों के लिए इंपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद किसी भी चीज़ को इंपोर्ट करने के लिए उनके पास विदेशी मुद्रा भंडार तक नहीं बचेगा। और बताया जा रहा है कि ये सारी परिस्थितियां अगर चलती रही लगातार तो 2-3 महीनों के बाद वो स्थिति आ जाएगी पाकिस्तान के अंदर कि जब वहाँ के आम लोगों को भूखों मरने की स्थिति आ जाएगी। लेकिन फिर भी इन्हें क्या करना है, गजवाए हिंद करके देखो बेटा और भोगोगे आगे। तो ये सारी चीज़ें निकलकर सामने आई है जो मैंने आपको बता दी। इस पूरे मुद्दे पर आपका जो भी मानना हो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।